दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आप microsoft word डॉक्यूमेंट का इस्तेमाल करके एक ब्यूटीफुल cover page design कर सकते हैं, वो भी बिल्कुल आसानी से। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त Balmiki raj और आप देख रहे हैं Technical Miki। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज का लेसन। और आज के लेसन में हम ये जानेंगे कि हम microsoft word डॉक्यूमेंट का इस्तेमाल करके एक ब्यूटीफुल cover page design कैसे कर सकते हैं और साथ ही साथ इंसर्ट टैब में उपलब्ध पेजेस ग्रुप का इस्तेमाल कैसे करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेसन। दोस्तों, सबसे पहले हम यहाँ पर microsoft word डॉक्यूमेंट में आने के बाद हम इंसर्ट टैब में जाएंगे और यहाँ पर उपलब्ध पेजेस ग्रुप में सबसे पहले cover page में आते हैं। cover page में पहले से जो है बहुत सारे डिज़ाइन जो है वो इनबिल्ट होते हैं सॉफ्टवेयर के साथ। हम इसका इस्तेमाल करके एक cover page क्रिएट कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले यहाँ उपलब्ध ऑप्शन का इस्तेमाल करते हैं और बाद में हम अपने से जो है एक ब्यूटीफुल cover page का डिज़ाइन करना सीखेंगे। तो चलिए यहाँ कोई सा भी एक डिज़ाइन यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हमने ये सेलेक्ट किया। तो जैसे ही हमने ये डिज़ाइन को सेलेक्ट किया, ये डिज़ाइन यहाँ पे पेज के कवर जो जिसको कि हम लोग कवर कहेंगे, यानी सबसे टॉप में ये डिज़ाइन आ गया। अब इस डिज़ाइन में आप बहुत सारे चेंजिंग कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है टाइप द डॉक्यूमेंट का टाइटल, क्योंकि ये सॉफ्टवेयर के साथ ये डिज़ाइन बिल्कुल फ्री यहाँ पर सेट किया गया है पहले से ही। तो आप या को यहाँ पे टाइप द डॉक्यूमेंट का टाइटल जो आप ये देख रहे हैं ये पहले से बना हुआ है। इसकी जगह पे जब हम खुद से क्रिएट करेंगे डिज़ाइन तो आप अपने मर्जी से कुछ भी चाहे तो वहाँ टाइप कर सकते हैं, या फिर यहाँ भी आप इसको डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पर हमने इसे डिलीट कर दिया। अगर आप यहाँ कुछ और भी लिखना चाहते हैं, जैसे हम मान लीजिए हमको यहाँ पर लिखना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, तो हम यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस लिख सकते हैं। यहाँ पे ईयर पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर एक डेट सेलेक्ट करने का ऑप्शन है। जैसे ही हम इस डेट पे क्लिक सेलेक्ट करेंगे इसको, तो यहाँ पर जो ईयर होगा वो ईयर यहाँ पे शो करने लगेगा। साथ ही साथ यहाँ नीचे कुछ इमेज भी है और नीचे कुछ कलर है और कुछ ऑप्शंस भी है यहाँ पर टाइप करने के लिए दिया है। तो यहाँ पर हम चाहें तो कुछ टाइप करना यहाँ टाइप भी कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आपको ये डिज़ाइन का कलर पसंद नहीं आता है तो आप इस बॉक्स पे क्लिक करेंगे तो ऊपर आपको फॉर्मेट का एक टूल बॉक्स आ जाएगा। आप इस फॉर्मेट पे क्लिक करके आप यहाँ पे चाहो तो आप यहाँ पे डिज़ाइन बदल सकते हो। आप देख सकते हैं कि पेज में जो है वो चेंजिंग हो रहा है। या फिर यहाँ पर उपलब्ध शेप फिल का इस्तेमाल करके आप चाहें तो डिफरेंट टाइप का कलर भी चुन सकते हैं। तो चलिए हमने यहाँ पर रेड कलर चुना। इसके अलावा भी अगर आप कलर बदलना चाहें जिस बॉक्स का भी हो उस बॉक्स में क्लिक करके बस आपको शेप फिल में जाना है और आप जो कलर फिल करना चाहते हैं वो कलर को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप इस पिक्चर को भी बदलना चाहें तो इस पिक्चर पे भी जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर फॉर्मेट का ऑप्शन वापस से दिखाई देगा। आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ चेंज पिक्चर के ऑप्शन में जा करके आपके कंप्यूटर में जो भी पिक्चर अवेलेबल है जिसको कि आपने डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो चलिए देखते हैं कि हमारे कंप्यूटर में अगर कोई इमेज डाउनलोड है पहले से तो हम उसका इस्तेमाल करेंगे। तो फ़िलहाल मेरे कंप्यूटर में उस तरह का कोई डिज़ाइन अवेलेबल नहीं है। तो चलिए यहाँ पर हम कोई सा भी एक डिज़ाइन का यूज़ कर लेते हैं जो कि पहले से मेरे कंप्यूटर में अवेलेबल है। यहाँ पर कहाँ पर है, कोई सा भी इमेज जो कि मेरे कंप्यूटर में अवेलेबल है उस इमेज का हम चुनाव करके अपना यहाँ पर एक इमेज लगा देते हैं। तो जैसे ही हमने क्लिक किया, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सिर्फ जितने से भर में इमेज था सिर्फ उतना ही स्पेस पे इमेज, जो नया इमेज है वो लगा हुआ है। और नीचे का भी आप कलर बदलना चाहें तो नीचे का भी बदल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे जाएं और सिंपल शेप में आएंगे और यहाँ से आप किसी भी तरह का कलर जो आप देना चाहते हैं आप बदल सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से जो है हम पहले से जो डिज़ाइन क्रिएटेड था हम उसमें मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। तो चलिए आपने यहाँ पे देखा, अगर आपको सपोज that ये डिज़ाइन पसंद ना आया हो तो वापस से आप इंसर्ट टैब में आएँ, cover page में आएँ और यहाँ से आप किसी दूसरे इमेज को सिलेक्ट कर सकते हैं जो कि आपको इस्तेमाल करना हो। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं पूरे पेज पे आ चुका है ये इमेज। अब आपको यहाँ से कोई सा भी डिज़ाइन बदलना हो तो उस डिज़ाइन पे टिक करें और सिंपल आपको फॉर्मेट बॉक्स पे आना है और यहाँ पे आने के बाद आप यहाँ पे जो भी कलर आप अप्लाई करना चाहें आप अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आप कलर अप्लाई करने के साथ साथ ही अगर आप यहाँ पर शेप फील में जाएंगे तो यहाँ पर और भी डिफरेंट तरह के ऑप्शन आपको मिलेंगे, जैसे कि पिक्चर, ग्रेडियंट, टेक्सचर, पैटर्न वगैरह वगैरह, जो भी आप इस्तेमाल करना चाहें आप यहाँ पर इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से हम अपना जो भी cover page है उसको खूबसूरत तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तो था जो पहले से सॉफ्टवेयर के साथ इनबिल्ट होता है इमेज, वो था। तो चलिए हम एक नया क्रिएट करके देखते हैं कि हम खुद से एक cover page का डिज़ाइन कैसे कर पाएंगे। तो उसके लिए हम ऑफिस बटन पे आते हैं और उसके लिए एक न्यू पेज ले लेते हैं ताकि blank page में हम आपको अच्छे से समझा सकें। तो दोस्तों हमने यहाँ पर एक blank page लिया है। अब सबसे पहले हम इंसर्ट टैब में क्लिक करेंगे और यहाँ पर टेक्स्ट बॉक्स जो आपको दिख रहा है, टेक्स्ट ग्रुप के अंदर टेक्स्ट बॉक्स, इस टेक्स्ट बॉक्स में आके हम एक ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स का इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों जब हमने ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स का इस्तेमाल किया है, अब हम यहाँ पर एक पेज का जो भी डिज़ाइन, जो भी बैकग्राउंड हम देना चाहते हैं वो पूरे पेज में हम सेलेक्ट कर लेंगे। तो चलिए हमने यहाँ पर एक सेलेक्ट किया है। अब आप इसका जो हाइट है, जो विड्थ है, आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं।
तो हमने यहाँ पर एक ब्लैंक लिया है वाइट। अब हम इसका जो है जो भी शेप रखना चाहते हैं पूरे का, उसको हम एक शेप दे देंगे, या फिर हम चाहें तो अपने से इसको मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। चलिए हमने इतना लिया है और इसको कुछ डिफरेंट स्टाइल में हमने दे दिया है। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर कुछ स्टाइल किया है। अब हमें वापस से ड्रॉ बॉक्स में आना है। ये आपको लेफ्ट साइड दिखेगा फॉर्मेट टूल बॉक्स के अंदर, तो हम ड्रॉ टेबल में आएंगे और यहाँ खुद से एक डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। और डिज़ाइन क्रिएट करने के बाद अगर आप उसको डिफरेंट डिफरेंट टाइप का स्टाइल में कन्वर्ट करना चाहें कलर में, तो आप कन्वर्ट कर सकते हैं। और आपको जितने बार भी ये रेक्टेंगुलर बनाना है आप उतने बार ड्रॉ बॉक्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर उतने बार जो है आप, आप एक बार साइज सेट कर ले, आप पहले वाला का साइज देख ले कि इसका हाइट और विड्थ क्या है, और उसी आधार पे जो है आप इसको भी हाइट उसी आ, के आधार पे आप इसका हाइट और विड्थ भी सेट कर सकते हैं। तो ये आप अपने अनुसार कर लेंगे। फ़िलहाल हम यहाँ पर जल्दी से इसको लेसन को ख़त्म करेंगे, इसलिए हम इसको थोड़ा स्पीड में हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे ताकि और भी जो टूल्स है वो भी आप साथ ही साथ देख पाएँ। अब यहाँ पर हम कुछ और बॉक्स भी बनाना चाहेंगे तो आप बना सकते हैं आसानी से।
दोस्तों, इस प्रकार आप जो है एक खूबसूरत cover page का डिज़ाइन कर सकते हैं। यहाँ पर उपलब्ध चेंजेस शेप में आकर के आप कोई सा भी शेप का इस्तेमाल किसी भी cover page के ऊपर कर सकते हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर अभी क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ का जो डिज़ाइन है ये थोड़ा सा बदल गया, बदल चुका है। इसे हम चाहें तो खुद से एडजस्ट कर भी सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से खुद से इसे अगर एडजस्ट करें तो ये किस प्रकार जो है वो दिखेगा, तो वो कुछ इस प्रकार से दिखेगा। आप देख सकते हैं हम अपने से जो है इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं, इसको कलर कर सकते हैं और ये बिल्कुल खूबसूरत भी लग रहा है। तो आप जो है इंसर्ट टैब में cover page में आकर के चाहे तो इस डिज़ाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर अगर खुद से क्रिएट करना चाहें तो आप टेक्स्ट बॉक्स में सिंपल सा आएँ और ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स का इस्तेमाल करके और साथ ही साथ फॉर्मेट टूल का इस्तेमाल करके आप एक ब्यूटीफुल cover page design कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह से हम microsoft word में जो है वर्ड डॉक्यूमेंट में एक खूबसूरत सा cover page जो कि हम डिज़ाइन करना चाहते हैं वो खुद से डिज़ाइन कर सकते हैं। दोस्तों, अब इंसर्ट टैब में उपलब्ध जो है blank page और page break का इस्तेमाल हम कैसे करेंगे। तो दोस्तों, blank page का इस्तेमाल जो होता है हम एक न्यू पेज लेने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि सपोज that अगर हमारे पास पहले से दो पेज उपलब्ध है, चलिए पहले हम इसे क्लोज करते हैं और वापस से हम एक न्यू पेज लेते हैं। हमारे पास एक पेज जो है आ गया है। अब इस पेज में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है और न ही इसके नीचे कोई दूसरा पेज इंसर्ट किया गया है। अब हमें इसके नीचे एक पेज लेना है, यानी कि सेकेंड पेज ऐड करना है। तो हम इंसर्ट टैब में आते हैं और blank page पे जैसे ही क्लिक करेंगे, इस पेज के बाद जो है एक दूसरा पेज जो है ऑटोमेटिकली अपीयर हो जाएगा। और हम जितने बार भी ब्लैंक पेजेस पे टिक करेंगे उतना बार जो है न्यू पेज आ, आ जाएगा। आप यहाँ पर नीचे कॉर्नर पे पेज नंबर ऑफ पेजेस जो यहाँ पे शो करता है आप यहाँ पे देख सकते हैं। अभी चार है, अभी ये पाँच हो गया, छः, सात, आठ, नौ और ये हो गए दस। तो दोस्तों इस प्रकार जो है हम blank page का इस्तेमाल करते हैं नया पेज लेने के लिए। <clears throat> अब सपोज that हमने यहाँ पर कोई सा एक टेक्स्ट टाइप कर दिया। आप रेन टूल का इस्तेमाल तो जानते ही होंगे। हमने यहाँ पर एक पैराग्राफ जो ऑटोमेटिकली टाइप हो जाता है यहाँ पर ले लिया है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ तीन पैराग्राफ है, ये पहला पैराग्राफ, ये दूसरा पैराग्राफ और ये है तीसरा पैराग्राफ। अब हमने जो टाइप किया है ये पेज नंबर एक में टाइप किया है। अभी नाइन पेज यानी कि टू टू नाइन बिल्कुल ब्लैंक है, या कुछ भी लिखा हुआ नहीं है।
लेकिन कंडीशन ये है कि हम चाहते हैं कि यहाँ तीन पैराग्राफ जो हमने अभी टाइप किया है उसमें से लास्ट वाला जो पैराग्राफ है वो सेकेंड पेज में आ जाए। तो उस पेज को सेकेंड पेज में लाने के लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे page break का। page break करने से क्या होगा कि जहाँ पर भी मेरा कर्सर रहेगा वहाँ से ये पेज जो भी पैराग्राफ है वो ब्रेक होके नेक्स्ट पेज पे चला जाएगा। तो चलिए यहाँ पर हम page break पे क्लिक करते हैं। तो जैसे ही हमने page break पे क्लिक किया, आप देख सकते हैं लास्ट का जो पैराग्राफ है वो पेज नंबर टू पे अपीयर हो रहा है और पेज नंबर वन में सिर्फ दो ही पैराग्राफ दिख रहे हैं। अब हम चाहते हैं कि पेज नंबर वन का जो सेकेंड पैराग्राफ है ये भी पेज नंबर दो में पहुंच जाए, तो जब उसके लिए भी हम करने करेंगे page break. जैसे ही हमने page break किया, आप देख सकते हैं कि जो पहला पेज में जो पैराग्राफ था, दूसरा पैराग्राफ ये पेज नंबर टू में आ गया है और पेज नंबर टू का जो पैराग्राफ है वो पेज नंबर थ्री में चला गया है। तो दोस्तों इस तरह से जो है वो हम क्लिक करके और जो भी पैराग्राफ है उसको एक पेज से दूसरे पेज में भेज सकते हैं, यानी कि page break कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लेसन में हमने सीखा कि अब microsoft word डॉक्यूमेंट में एक ब्यूटीफुल cover page design कैसे करेंगे खुद से, और साथ ही साथ इंसर्ट टैब में उपलब्ध ब्लैंक पेजेस और ब्रेक page break ऑप्शन का इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो दोस्तों आज के लेसन में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।